तो दोस्तों मैं Devratn Agrawal, मेरे पास एक सेट है नाइन ए। ये सेट charging का फॉल्ट में है। हम इसका charging को चेक करेंगे, इसमें ईच एंड एवरीथिंग करेंगे और देखेंगे कि क्या क्या हम इसमें चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा सेट कम्प्लीटली ओके है। अब इस सेट के अंदर हम, क्योंकि ये मीडियाटेक का सेट है और ये नाइन ए का सेट है, अगर हमारे पास इस सेट का डायग्राम नहीं भी होता तो भी हम इस सेट को बहुत इजीली बना लेते। हमने क्लास में कुछ इसी तरीके से पढ़ाया। हेलो, मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूं कि सुबह से charging अभी तक किस किस को समझ में आई? जल्दी बताओ। आप बताओ, बिना कोई सर्किट डायग्राम के सब बोर्ड से ऊपर तक डीपीडीएम charging बिना बोर्ड नहीं होके कौन कौन ट्रेस कर लेगा? केवल जाके करेगा। बहुत इजी है। वो भाई सैमसंग का टाइप सी हो या चाइना का टाइप सी हो या we eight हो, कौन कौन चेक कर लेगा? चलिए तीन वोल्टेज। हेलो, और डीपीडीएम के दो रजिस्टर भी कौन कौन ढूंढ लेगा? चलिए बताओ। ये भी क्लियर हो गया। हमने ओबीपी को भी चेक किया। हेलो, मैं बता रहा हूं ओबीपी को तीन सेकंड में कौन कौन बाईपास कर सकता है? नौ बॉल, बारह बॉल और छह लेग मॉसफेट। फिर हमने उसके बाद में बीक्यू बनाया। हेलो, इवन हमने बीक्यू एक सिंगल बीक्यू नहीं पढ़ा, हमने डबल बीक्यू पढ़ा। मुझे तीन सेकंड में कौन बता पाएगा कि मेन बीक्यू कौन है, टर्बो बीक्यू कौन है, और मेन बीक्यू के एक एक पिन की डिटेलिंग किस किस के पास है? चलिए बताओ। एरर के पास। हेलो, मतलब क्या फॉल्ट आता है, क्या चेक करना है, किधर से लाइन क्या जा रही है। इवन हमने टर्बो बीक्यू भी बताई। फिर हमने उसके बाद में आपको पूरी charging आईसी बताई, जिसमें सबसे पहले मैं पीएमआई बताई। हेलो, बूट कैपेसिटर से, बूट कैपेसिटर तो सब जानते हैं, हमने आईसी के इंटरनली सर्किट को एक्सप्लेन किया। किस किस का क्लियर है? हेलो, क्या क्या चेक करना है। अब हम बात करते हैं मीडियाटेक की। किसकी बात कर रहे हैं? हेलो, हम बात करते हैं मीडियाटेक की। तो ये हम क्या क्या चेक करें, तो देखो मैं ना क्योंकि वीडियो के तरफ पे हूं तो मैं डायरेक्ट पॉइंट बनाऊंगा, क्योंकि मैं दुकान में बैठा हूं, मैं डायग्राम खोल के एक एक चीज नहीं चेक करूंगा, मैं एक्सपीरियंस के हिसाब से चेक करूंगा। तो एक्सपीरियंस ये बोलता है कि अगर मीडियाटेक का फोन है, बोलो, तो चार्जर लगाकर बोलो, आफ्टर चार्जर सबसे पहले हम चेक करेंगे वी बैट, बोलो, क्योंकि अगर वी बैट पर हमको वोल्टेज मिलने चाहिए थ्री पॉइंट सिक्स वोल्टेज से मैक्सिमम फोर पॉइंट फोर। अगर वी बैट मिल गए बोलो, तो हम मानेंगे कि हमारी charging आईसी चेक कर लें क्या? अच्छा, इसके अंदर जो आईसी, तो फिर हम बीक्यू पर जाएंगे नहीं साहब, क्योंकि अभी कैसा है ना, प्रॉब्लम अलग है, समझो। पहले आओ इसको प्रॉब्लम को दिखाएं। आप इसको ध्यान दो थोड़ा सा, एम्पियर मीटर, और अब यहाँ पर केबल लगाऊंगा तो एम्पियर मीटर और केबल दोनों दिखाओ, यहाँ लाओ थोड़ा। अब देखो बैटरी लगी है, यहाँ पे बताना कोई सिंबल लोगो और यहाँ पे बताना कोई एम्पियर। छोड़, तो यहाँ पर मैंने चार्जर लगाया, मैं पहले बता देता हूँ, ये देखो ये बैटरी लगी है और पत्ता भी लगा है, ये हमने चार्जर लगाया, देखो कुछ आ रहा है क्या दोनों साइड? ना charging डिटेक्ट हो रहा है, बोलो ना एम्पियर आ रहा है। अगर एम्पियर आता charging डिटेक्ट नहीं होता तो उसका फॉल्ट हमने ऑलरेडी रिपेयर किया है। हेलो बैट आईडी पर यहां पर अगर अगर एम्पियर आता, अगर एम्पियर नहीं आता और charging डिटेक्ट होता तो फेक charging होता, पर अभी फेक charging नहीं है क्योंकि यहां पर तो charging डिटेक्ट नहीं होता। फेक charging में हमें सारी सेंस लाइनें चेक करते हैं। हेलो हम C E charging enable, sense लाइनें, I sense, bat sense सब कुछ चेक करते हैं। मतलब बेसिकली हम अपने अगर फेक charging होते, आओ देखो यहां से यहां से एक्सप्लेन करता हूं। अगर मेरा फेक charging होता तो हम अपने आईसी के मेन पावर में, क्योंकि charging के अंदर तो इसमें कुछ भी सेंस जैसा कुछ भी नहीं है। हेलो सबसे पहले वी एस वाई सेंस, यहाँ पर बैटरी लगा के कितने वोल्ट चेक करते हैं? चार। बैट सेंस बैटरी लगाकर चार, I sense battery लगाकर चार, और इन दोनों के बीच में हमारे को एक कौन सा रजिस्टर मिलता? शंट रजिस्टर, है ना। और बैट ऑन थर्म की लाइन है और वी सी डी टी, ये हमारा charging डिटेक्शन है। हेलो एक्चुअली में हमें यही चेक करना है, यहाँ पर हमारे को कितने वोल्ट बनने चाहिए या पॉइंट फोर, और इसके साथ एक, और ये charging एल डी ओ पे हम चेक करेंगे कितने वोल्ट बनेंगे। तो फिलहाल हमें ये चेक करना है। तो अगर हम तो अभी तो फिलहाल हम ये चेक करते हैं कि बैटरी का क्या वोल्टेज है। हो सकता है कि सर बैटरी का कोई वोल्टेज ही ना हो। और आ गया सेट, ये देखो, और सब चेक करते हैं। तो साहब बैटरी का वोल्टेज तो हमने चेक कर लिया, आईसी तो ओके है इसका, ये सारे हटाओ और ये हटाओ सारे, ये नहीं ये इतने सारे है ना, ये कंफ्यूज हो गया ना। चार्जर लगाएंगे तो पहले बैटरी का भी वोल्टेज चेक कर लेते हैं। तो बैटरी का वोल्टेज अगर हम चेक करें तो ये सीधे लगा के चेक करते हैं विदाउट चार्जर, तो हमें बैटरी के वोल्टेज मिल जाएंगे। ये हमारा बी बैट का टेस्ट वेक्टर है। तो हमने यहाँ पर अब हमने देखो कोई चार्जर हमने लगाया नहीं है, तो सिंपल सी बात है जो भी वोल्टेज मिलेंगे बी बैट के मिलेंगे। फोर पॉइंट टू बैटरी बहुत अच्छी चार्ज है। और हम ये भी देखेंगे कि डीसी टू डीसी क्या हमारे को बीपीएच बना रहा है कि नहीं बना रहा है, तो बना रहा है, तो ये भी हमारा क्लियर है। अब हम यही बैटरी के वोल्टेज चार्जर लगा के चेक करेंगे तो charging आईसी हमारी चेक हो जाएगी। तो अब हमने charging चार्जर लगाया है, अब यही मीडियाटेक के अंदर बैटरी के वोल्टेज चेक करेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि हमारी charging, क्योंकि मीडियाटेक में कैसा होता है ना, वोल्टेज बन जाते हैं, पर क्वालकॉम के अंदर वोल्टेज नहीं बनते क्योंकि क्वालकॉम को बैटरी की जरूरत होती है।
तो ये वोल्टेज बन गया और ये बी पी एच भी चेक कर लेंगे, तो ये स्विचिंग हो रहा है, तो दोनों काम हो रहा है। बट अब हमें अब हमें इसकी Charging आईसी पे नहीं जाना, हमें इसके डिडक्शन पॉइंट पे जाना है। किधर जाना है बताइए? अब अगर मेरे पास इसका डायग्राम नहीं भी होता तो भी हम इसका डिडक्शन पॉइंट ढूंढ लेते। हेलो, हम इस आईसी का डाटा शीट उठाते, क्या उठाते? और मीडियाटेक सिक्स सिक्स फाइव सेवन का डाटा शीट के हिसाब से, अनिल ये साफ करो, डाटा शीट के हिसाब से टी ग्यारह पर बोलो, फिर से बोलो, क्या मिलता? वीसीडी। तो हम फिर से हम इसका डाटा शीट उठा नहीं रहे, हम इसका बिटमैप उठा रहे हैं। हेलो, मान के चलो, देखो हमने क्या किया, इसको बंद कर दिया। हम नाइन ए खोलेंगे और नाइन ए का बिटमैप उठाते हैं। तो नाइन ए हमने देखा, हमें बिटमैप मिलता है, ये हमने खोला ही हुआ है ऑलरेडी एक जगह, तो नहीं है, खोल लेते हैं नाइन ए बिटमैप। हमें इसका चेक करना है वोल्ट Charging डिटेक्शन पॉइंट। तो अभी हम अगर हम इसके बाद में, क्योंकि हमारा अगर डिटेक्शन नहीं हो रहा होता तो डिटेक्शन के लिए हम चेक करते हैं V C D T, V C D V C D T, और ये हमें वोल्टेज मिलता है पॉइंट फाइव। और अगर हमें कोई एरर आता, डिटेक्शन होता पर एरर आता, तो हम चेक करते हैं charging L D O. Charging L D O में हम चेक करते हैं टू पॉइंट एट। और अगर हमें सिर्फ और सिर्फ क्या आता, जल्दी बताओ, तो फिर हम सारी सेंस लाइनों को चेक करते हैं। हेलो, सारी सेंस लाइनों को चेक करते हैं, जिसके अंदर सी एस पी, जिसके अंदर सी एस माइनस और सी एस माइनस, जिसके अंदर I sense, क्या होता, I sense, bad sense. Hello, तो सारी सेंस लाइनों को, इसमें ग्राउंड होता है, इसमें चार वोल्टेज होते हैं, तो ये चेक करते हैं। अभी हम क्या चेक करें, वीसीडीटी। क्या चेक करेंगे बताओ? नोटिस करो।
Detection.
तो मान लेते हैं डायग्राम नहीं है तो बिटमैप से करते हैं। तो ये डायग्राम है इसका, फिर भी मैं आपको सिखाना चाहता हूँ क्योंकि आपको ऑलरेडी बताया है। हम इनेबल पैड इन करेंगे और हाइड पैड इन्फो करेंगे। ये हमारा ए वन है। अब यहाँ पर हम वीसीडीटी ढूंढेंगे। क्या ढूंढेंगे जल्दी बताओ? वीसीडीटी। हमारा वीसीडीटी हमें पता है टी ग्यारह, बोलो ये तो, क्योंकि हमने उसका सिक्स में निकाल लिया था। हेलो, ये है वीसीडीटी। अब वीसीडीटी के साथ ये रजिस्टर लगे यहाँ पर दो, तो एक रजिस्टर ये है are to और ये है are one. Hello, और ये रजिस्टर के साथ लगा हुआ है बी बस। क्या लगा हुआ है? ये देखो, ये बी बस। और ये बी बस कैसे आ रहा है सर? ये बी बस है ना, ये आफ्टर ये इस आईसी के साथ आ रहा है। यहाँ से ये आपकी ओबीपी और ये ओबीपी से बी बस। तो सर कैसा है बी बस? सबसे पहले ध्यान दो, ओबीपी में गया डायरेक्ट, डायरेक्ट वहां भी नहीं गया, यहां से जाने के बाद ये रजिस्टर से होते हुए आपकी यहां से गया फिर वीसीडीटी पर, और वीसीडीटी के बाद यहां से दो रजिस्टर के साथ इस बीच वाले पॉइंट से गया आईसी के अंदर पॉइंट फाइव। मतलब हमें इन पैड पर देखना है। इधर देखो, ये दोनों रजिस्टर लगे हुए हैं।
Yes sir.
आप देखो तो ये दोनों रजिस्टर लगे हैं। हमें यहाँ पर देखना है पांच वोल्ट,
पांच वोल्ट,
ईमानदारी के साथ, asiatelecom के स्टूडेंट के साथ, वेरी गुड। और यहां हमें देखना है पॉइंट फाइव। चलो अब मैं आपको बोलूं कि मेरा वो छोटा वाला हिस्सा डी टी उन्नीस एंड ये वाला नहीं, ये लगाए रखो, वो मल्टीमीटर तो प्यारे। अभी मैं आपको बोलूं ये मल्टीमीटर
ये जीरो पॉइंट फाइव नहीं बता पाएगा।
कौन कौन नहीं खरीदना है, किसको नहीं खरीदना है,
वो नहीं खरीदना है सर।
इसका कारण पता है? मैं तो मैं तो वो पीले मल्टीमीटर की बात ही नहीं करता, मैं तो ये हजार रुपए की ऑटो वाले की बात करता हूँ, समझो, समझ में आ रहा है? हमको कौन सा मल्टीमीटर खरीदना है जल्दी बताओ।
उन्नीस।
सत्रह। तो भाई जिस इंस्टीट्यूट में वो मल्टीमीटर ही नहीं है तो उधर वो नॉलेज होगा क्या, जल्दी बताओ। पी पी टी वाला क्या। तो अभी हम क्या करेंगे, चार्जर घुसाएंगे, चार्जर घुसाएंगे और इसके रजिस्टर की वैल्यू को चेक करेंगे। पहले पहले वोल्टेज चेक करेंगे और उसके बाद रजिस्टर की वैल्यू। तो ये है, तो सबसे पहले यहां पर आएगा पांच वोल्ट ऊपर आ रहा है, यहां बनना चाहिए कुछ वोल्टेज, बन रहा है क्या? नहीं। तो जब डिवाइडर वोल्टेज ना बनाए बोलो तो वो आई सी का फॉल्ट नहीं है, डिवाइडर का फॉल्ट है। हेलो, मतलब हम अब डिवाइडर का क्या लेंगे जल्दी बताओ, वैल्यू। तो डिवाइडर की वैल्यू क्या है, आओ देखें। देखो डिवाइडर की वैल्यू है, अगर हम यहाँ पे ध्यान दें, हमें आज बोर्ड में पढ़ाना पड़ रहा है उसका एक कारण है ना, हेलो। बट जिसको काम करना है और जिसको रिजल्ट निकालना है, वो जब सिचुएशन में ऐसी चीजें आती है कि जब हमको रोकती है, वो हमारे काम को रोकती है। जो रुक गया वो समझो कभी जिंदगी में काम नहीं कर सकता, और जो उससे जीत कर आगे बढ़ गया वही विजेता है। हेलो, हर हालत में काम करने वाला आदमी विजेता बनता है भाई। ये नहीं कि बड़ा टीवी होगा तो ही होगा, नहीं तो नहीं। किसी चीज की आदत होनी नहीं चाहिए। तो वी सी डी टी का सीन ऐसा बनता है, बी बस एक रजिस्टर ये लेगा और एक रजिस्टर उसके बाद लेगा, पहले नहीं, क्योंकि आर वन पहले होता है, are to उसके बाद होता है, उसके बीच में बनता है we out, और ये we out आगे जाकर क्या बनता है, वी सी डी टी। कितने वोल्टेज, पॉइंट फाइव। तो हमें यहाँ पर एक रजिस्टर लेना है तीन सौ तीस के का और यहाँ पर रजिस्टर लेना है थर्टी नाइन के का। हम इसका वोल्टेज भी निकाल सकते हैं, देखिए, और हम इस रजिस्टर को चेंज भी कर सकते हैं हम अपने कैलकुलेटर डिवाइडर सर्किट के माध्यम से। जैसे यहां पर हम करेंगे तीन सौ नब्बे तीस है, तीन सौ तीस, तीन सौ तीस के, और यहां पर कितना
तीस के से तीन सौ
थर्टी
और इसको हटा देंगे, आप फिर से एंटर मारेंगे तो पॉइंट फाइव बोलो, पर हम चाहें तो इसके अलावा कोई सा भी और रजिस्टर लगा सकते हैं, बट अभी हम फिलहाल वही रजिस्टर लगाएंगे और वो रजिस्टर हमको यहाँ पर मिल जाएगा, जरा वो देना।
Point five.
तो हमने अभी चेक किया था, वो रजिस्टर हमारा ये है आर वन are to, तो इसकी ये रजिस्टर को हम निकालेंगे और इस रजिस्टर को निकाल के हम यहाँ लगाएंगे। तो पहले हम इसको निकाल देते हैं, मुझे पेज दो जरा। नहीं अभी रजिस्टर को ज़रूरत नहीं है ना, इसलिए थोड़ा गर्म करके बड़े प्यार से निकालो, कोई दिक्कत नहीं। इस रजिस्टर की ज़रूरत है इसलिए इसको असेंबली से निकालूंगा। इसमें वो लगाओ। तो ये टू यू एल का फैन है, ये सबसे कम आर पी एम का फैन है, ये लेना नहीं है बिल्कुल भी। अब आप मैसेज आएगा मैं हमने क्यों ले लिया, तो हम हर एक चीज़ लेते हैं, हमारी आदत है।
ये पैदा हुआ था, पैदाइश था ये।
हाँ पहला फैन था ना, इसकी आवाज़ बाहर तक जानी चाहिए, नहीं जा रही। और जो एम सी अठारह है उसकी आवाज़ नीचे तक जाती है, वो इतना तेज़ है। तो जब हवाई देने के लिए चाहिए ना, तो जितना तेज़ होगा उतना ज़्यादा बेस्ट है।
अब पहले हम देखेंगे, थिनर डालेंगे थोड़ा सा और चार्जर लगाएंगे और वोल्टेज चेक करेंगे। अभी इसी पे ध्यान देना, वोल्टेज पे, वोल्टेज पे करो सर। अभी मैं बैटरी नहीं लगा रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि मुझे वी सी डी टी का वोल्टेज ही चेक करना है। वी सी डी टी कैसा है, पावर आईसी का वो पॉइंट है जो पावर आईसी डिटेक्शन करवाता है पूरे फोन को, मीडियाटेक के फोन को, कि भैया अभी charging डिटेक्ट करो, आगे बढ़ो और डिस्प्ले विस्प्ले दिखाओ, ताकि मैं charging एल डी ओ को चेक कर सकूं। अब यहाँ पर चेक करेंगे तो यहाँ पे पाँच वोल्ट तो आ ही रहा है। अब यहाँ पर देखो तो यहाँ पर अभी भी वोल्ट नहीं है, थोड़ा रजिस्टर को फिर से सही से लगाते हैं। यहाँ पर एक वोल्टेज हमें मिलना चाहिए पॉइंट फाइव समथिंग तक करके, देखते हैं एक मिनट। देखो पॉइंट फाइव आ रहा है, हेलो आ रहा है ना पॉइंट फाइव? हाँ, ग्राउंड टच नहीं हो रहा था। तो अब ऊपर का दिखाओ जरा ये charging पोर्ट, और अब देखते हैं कि charging डिटेक्शन होता है और हमारे को एम्पियर शो होता है कि नहीं होता, क्योंकि पहले वो जीरो हो रहा था और एम्पियर डिटेक्शन नहीं हो रहा था। तो लाइट दिखाई दे रही है अभी,
इधर का लाइट बंद करना, एल बंद करना, उधर का एल दबाना।
जब हमारा मशीन बंद
नहीं वो वाली लाइट बंद है।
ये मशीन।
हाँ ठीक है, हो गया हो गया हो गया। चलो देखो, तो अब हम देखेंगे कि हमारा डिटेक्शन हुआ कि नहीं हुआ। पॉइंट सिक्स हुआ, हेलो, और हमारा यहाँ पे भी आना चाहिए ना मोबाइल के अंदर, पॉइंट सिक्स हुआ।
हो गया हो गया। Yes sir.
और अब हमारा इसके अंदर भी आना चाहिए, ये आ गया।
Yes sir.
ये चीज किस किस को समझ में आई, चलिए बताओ।
तो हमारे साथ है अट्ठाईस जुलाई की बैच। कौन कौन लाइव है? हम सब लाइव है। देखिए कल हम सीपीयू किया हमने, फोर जी सीपीयू किया। आज से पहले क्या हम फोर जी सीपीयू पे काम कर पा रहे थे? तो हमारे साथ है अट्ठाईस जुलाई की बैच। कौन कौन लाइव है? हम सब लाइव है। देखिए कल हम सीपीयू किया हमने, फोर जी सीपीयू किया।
आज से पहले क्या हम फोर जी सीपीयू पे काम कर पा रहे थे? अब ये बताइए कि यहाँ पर asiatelecom को अट्ठाईस तारीख को ज्वाइन करने के बाद जब आपसे पूछा गया तो माइक्रोस्कोप किस किस के पास थे, तो सिर्फ कितने दो, कितने लोगों के पास थे? ओनली दो लोगों के पास थे। इसके अलावा आपके पास माइक्रोस्कोप भी था क्या? माइक्रोस्कोप पे कभी काम किया था? अभी क्या पोजीशन है? अभी क्या पोजीशन है? अभी माइक्रोस्कोप हमने दस मिनट में सेट किया है और हमारा चौथा दिन है। कल हमारा क्या था? चौथा दिन था। और तीसरे दिन क्या किया हमने? asiatelecom आपको बोलता है कि तीसरे दिन पावर, तो पावर किस किसने लगाई? हम सबने लगाई। और asiatelecom आपको बोलता है, asiatelecom आपको बोलता है कि चौथे दिन सीपीयू, तो कल सीपीयू किस किसने लगाया? सबने लगाया।
कौन कौन है सीपीयू मास्टर? बोलो मैं हूं। कौन कौन है सीपीयू मास्टर? कौन कौन है सीपीयू मास्टर? कौन कौन है सीपीयू मास्टर? All the best.
इनसे बात करना चाहूंगा।
सर मैं वेस्ट बंगाल से हूँ, मेरा नाम है वापन खांदेकर और मैं इधर अट्ठाईस जून के बैच को ज्वाइन किया था। आज तो आज मेरे को बहुत अच्छा गिफ्ट मिला है कि मैं इधर एंड्रॉइड का कोर्स करने आया था। मेरे को आईफोन का कोर्स भी asiatelecom की तरफ से गिफ्ट में मिला है। तो asiatelecom को मेरी तरफ से धन्यवाद और देव सर को भी मेरी तरफ से धन्यवाद। Thank you Asia
तो मैं चलो मैं एक चीज और
इंस्टीट्यूट की तरफ से, asiatelecom की तरफ से iPhone master circuit circuit course और फाइव जी अपग्रेड भी हमें गिफ्ट में दिया गया।
ये जो गिफ्ट मिला है हमें asiatelecom की तरफ से, एंड्रॉइड और आईफोन का जो लर्निंग ऐप है जो हमें आने वाले वक्त में इसके इसके लिए सिखाएगा और ये मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ asiatelecom का और एमडी सर का और देव सर का।
ओके, हाँ। सिखाएगा। चलिए ठीक है।
मेरा नाम सावन जावेद है, मैं छत्तीसगढ़ से हूँ।
ओके।
मेरे हाथ में जैसे आप देख रहे हो ये आईफोन का गिफ्ट है, जो आईफोन का कोर्स है गिफ्ट मिला है।
मैं करने एंड्रॉइड आया था,
एंड्रॉइड का आया था और मेरे को आईफोन का कोर्स गिफ्ट मिल गया और अभी साथ में फाइव जी सर्किट के साथ।
देख रहे हो कि इसमें आईफोन प्लस फाइव जी का कोर्स है, जो कि हम हमने पहले दिन आए थे तो एंड्रॉइड सीखने ही आए थे, लेकिन यहाँ हमें आईफोन का कोर्स है वो भी गिफ्ट है सर। तो मैं thank you करना चाहता हूँ asiatelecom और thank you करना चाहता हूँ देव सर।
महाराष्ट्र से हूँ।
ओके।
हम इधर एंड्रॉइड का सीखने आए थे सब mobile repairing, और देव सर ने और asiatelecom ने हमें उसके साथ आईफोन का भी कोर्स गिफ्ट दिया है।
ओके।
वेस्ट बंगाल से हूँ सर। सर मैं यहाँ एंड्रॉइड का कोर्स सीखने आया, आया था।
ओके।
देव सर ने और asiatelecom ने इधर मुझे आईफोन फाइव जी का कोर्स गिफ्ट दिया है, इसलिए मैं asiatelecom और देव सर को धन्यवाद करना चाहता हूँ।
फ्री में गिफ्ट मिला है मुझे आईफोन का कोर्स मिलने के लिए और thank you sir, thank you Asia Telecom, M D sir का बहुत बहुत बड़े धन्यवाद। एक क्लिपिंग हो जाए सर के लिए, बहुत शुक्रिया आपने।
टेलीकॉम मतलब asiatelecom मतलब asiatelecom.
इंडिया का नंबर वन इंस्टीट्यूट कौन है? और ये सिर्फ चिल्लाने वाली बात है क्या? बाकी में है या नहीं है? कौन कौन आउटपुट लेके जा रहा है और कौन कौन काम करने वाला है?
दुकान का काम दूसरों को दे रहे हैं क्योंकि आपसे आईसी लेवल का काम नहीं आता और और आपने सस्ते में लोकल मोबाइल सेंटर में काम भी सीखने गए पर वह भी नहीं सीख पाए और ना ही यूट्यूब में सोल्यूशन देखने का फायदा मिल रहा है। तो आज ही ज्वाइन करो देश का सबसे बड़ा chip level mobile institute Asia Telecom, जो आपको देगा आपके काम की गारंटी। अगर आप मोबाइल तकनीशियन हो और आईसी चिप लेवल का काम नहीं कर पा रहे हो और आप सीपीयू ईएमएमसी पर काम करना चाहते हो तो आज ही कॉल करें एडमिशन के लिए। हम आपको देंगे गारंटी वर्क। तीन दिन में पावर आईसी और चौथे दिन में सीपीयू करवा देंगे। हम देंगे आईसी पैड लाइन की जानकारी। यहाँ हॉस्टल में इसकी सुविधा फ्री है। हम बनाएंगे आपको तकनीशियन से टीचर, ये आपसे वादा है।
asiatelecom देश में एडवांस mobile training institute में सबसे बेस्ट क्यों है? हमारे यहाँ स्टूडेंट को मिलते हैं बारह घंटे में सात घंटे सिर्फ प्रैक्टिकल और बाकी थ्योरी क्लास। यहाँ स्टूडेंट से काम करवाया जाता है, ना कि फोन टीचर से फोन रिपेयर करके सिर्फ दिखाया जाता है। यहाँ बेसिक से एडवांस सिखाया जाता है, जिसमें हार्डवेयर, ई एम सी सॉफ्टवेयर हैं। asiatelecom देश में एडवांस mobile training institute में सबसे बेस्ट क्यों है? हमारे यहाँ स्टूडेंट को मिलते हैं बारह घंटे में सात घंटे सिर्फ प्रैक्टिकल और बाकी थ्योरी क्लास। यहाँ स्टूडेंट से काम करवाया जाता है, ना कि फोन टीचर से फोन रिपेयर करके सिर्फ दिखाया जाता है। यहाँ बेसिक से।